राजकुमार से बिलिये बिहार के छब्रा के रहने वाले बीपेशली में नौकरी मिल जाए इसके लिए दिन रात एक किये बस हमलोगों को रुजगार मिलना चाही है नौकरी की उमीद तो कॉम्पिटिशन के जहत्र ओंप्रकास यादब को भी है उमीद हो भी क्यों ना, यकीन है एक ना एक दिन काम्याबी से मुलाकात हो ही जाएगी बिहार के आजे कुमार का दिन शिक्षक भरती वाले एक्जाम की तैयारी में बीत रहा है पिछली बार भी BPSC दिया था लेकिन क्लियर नहीं हो पाया इस बार फिर मैदान में इन युवाओं के यकीन के पीछे की वज़य क्या है क्यों लगता है कि बिहार में नौकरी की बहार आ रही है थोड़ा सा फ्लेशबैक में चलना पड़ेगा 10 अगस 2022 को नितिश कुमार ने आठवी बार बिहार के CM पद की शपत ली साथ में तेजस्वी आदव ने डेपुटी CM का पदभार समवाला शपत लेते ही एलान कर दिया 2025 तक लाखों लोगों को रोज़गार देंगे एलान बड़ा था, जिम्मेदारी उससे भी ज्यादा बड़ी स्यासी गलियारों में तेजस्वी का मखौल उड़ाया गया लेकिन एक साल मैं बिहार में बंपर नौकरियां मिली नियूकती पत्र बटने की तस्वीरे सामने आने ले सरकार बने एक साल चार महीने और पंदरा दिन बीट गए है सवाल है कितने बेरोजगारों के घर खुशियां आई एक साल में कितने ऐसे लोग हैं जो सिर उठा कर कह सकते हैं कि हाँ मेरी सरकारी नौकरी लग गई और कितनों को मिलने वाली है 13 जन्वरी को बिहार सरकार BPSC के दूसरे चरण में सिलेक्ट हुए एक लाख दस हजार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र देगी पटना के गांदी मेदार में खुद नितिश कुमार 25 जार शिक्षकों को नियुक्ति पत्र सोंपे गे बाकी 85 जार नियुक्ति पत्र बांटने की जिम्मेदारी मंत्रियों को दी गई है एक लाख बीस हजार वेकेंसी के लिए 7 से 15 दिसंबर तक दूसरे चरण की परिक्षा हुई थी दो लाख तीस हजार सिर्फ सिच्चक के नियुक्ति की गई की दुनिया में कोई राज नहीं है गूगल पर साज करके देख लो बिहार ने पहला कर दिखाया सर छेतरों में बिहार की सरकार रोज़गार देने के सबाल पर अपने पर्णों को अपने commitment को भागु कर रहा चुनाम में किया वादा निभाया जा रहा है बिहार की इमेज बदल रही है सवा दो लाग शिक्षकों को नौकरी देने वाला बिहार दुनिया में टॉप पर है दो नवंबर 2023 को बिहार की महागटबंदन सरकार ने एक ही दिन में एक लाग बारह हजार शिक्षकों को नियुक्तिपा तरबांटे थे बीपेसी शिक्षक भरती के पहले चर्ण में एक लाग चालिस हजार से ज्यादा वकेंसी निकाली गई थी नौ लाग से ज्यादा भेहर थी पहले चर्ण की परीक्षा में शामिल हुए जिसमें से एक लाग बारह हजार ने एक्जाम क्लियर कर दिया ये 16 महीने में दी गई नौकरियों का लेखा जोखा है दो महीने बाद बिहार में फिर मंच सज रहा है नियुक्ति पात्र बांटे जाएंगे दावा है कि करीब 4 लाख नियोजित शिक्षकों को भी राज्य कर्मी का दरजा मिलेगा कैबिनिट की मोहर लग चुकी है लेकिन उसके लिए नियोजित शिक्षकों को एक परिक्षा देनी होगी नियोजित शिक्षकों को तीन बार ये परिक्षा देने का मौका दिया जाएगा जो सफल होंगे उन शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा मतलब नौकरी पर्मानेंट हो जाएगी इसी साल लोकसवा चुनाव है बिहार में रोजगार एक बड़ा चुनावी मुद्दा बन रहा है बिहार सरकार अपनी पीट थप्तपा रही है कि हम लोग युवाओं को नौकरी दे रहे हैं इसी के साथ केंदर पर भी हमले जारी है इसे विप्तार प्याज़ाएगा बिमार करें देरें अस्तपार जाज़ें में देज़ाएगा